हेलो, कैसे हो आप सभी स्टूडेंट्स? आई थिंक सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन अभी से बहुत अच्छे ढंग से करना शुरू कर दिए होंगे। और जिसने अभी तक एग्जाम की प्रिपरेशन करना शुरू नहीं किया है lab assistant की, वो अभी किस तरीके से बेसिक से जीरो से तैयारी करे और क्या सटीक रणनीति रहने वाली है हमारी इस बैच को लेकर, इस आने वाली upcoming vacancy lab lab assistant 2023 को, तो सभी हम बात जीरो से करने वाले हैं। तो मेरे जितने भी प्यारे बच्चे आज इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो please share this video to maximum number of students, ताकि उन सभी विद्यार्थियों तक सही व सटीक जानकारी पूछ पाए, क्योंकि आपको लिए ये आने वाले समय में आपको ये जो आज जो रणनीति मैं बता रहा हूँ ये बहुत कारगर साबित होगी बच्चों, क्योंकि आप सभी को पता है कि अपकमिंग वैकेंसी है 2023 की और आने वाले सारी चीजें मैं अभी सब कुछ बताऊंगा और फिर क्या एग्जाम पैटर्न को लेते हुए ये वीडियो तीनों बच्चों के लिए हेल्पफुल है, होम साइंस हो, ज्योग्राफी हो या साइंस वाले हो, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं, शुरुआत करते हैं आप सभी के सामने क्या सटीक रणनीति रहने वाली है। और उससे पहले मैं बता दूं कि आपका अग्नी बैच की लाइव क्लास एप्लीकेशन में स्टार्ट हो चुकी है, लाइव बिल्कुल लाइव हो चुकी है। उसके साथ साथ आपको कंप्लीट वीओडी बैच और मिल रहा है, वीडियो रिकॉर्डेड जो है वो। और आज आप कोर्स परचेज करते हो, 2 साल की validity है, ग्यारह सौ इक्यावन रुपए का कोर्स है। राजस्थान में सबसे पहले सही सटीक रणनीति के साथ हम शुरू कर रहे हैं और सबसे ज़्यादा सिलेक्शन भी हम ही ने दिए हैं पूरे राजस्थान में। Gs planet classes jaipur की जो टीम है पूरी मेहनत करके वो ये वही बैच है जिससे सबसे ज़्यादा सिलेक्शन निकले थे। अभी इसी बैच में से हमने इसके अंदर और अपग्रेड कर रहे हैं, इसमें लाइव का सिस्टम और अलग से दिया है, पीडीएफ सारी अपलोडेड कर दी, वो भी बात करूंगा रुको, चलो ये बात बाद में करेंगे। और इससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं, अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहते हो तो इस नंबर से जुड़ जाओ, double nine two nine seven eight six three double seven. और किसी पुराने बच्चे को कोर्स ये लेना हो जिसने पहले लिया हो, फिफ्टी परसेंटेज के साथ उसको मिल जाएगा ऑफ। ये ये टीचर्स की टीम है, ये सब बात करेंगे। देखो तैयारी कैसे करें प्यारे बच्चों, समझने की कोशिश करना। अभी भर्ती का अपडेट हमें कहाँ देखने को मिलेगा? देखो वैसे तो सारी चीजें फिक्स हो चुकी है कि भर्ती सौ परसेंटेज आएगी और प्रयोगशाला सहायक जो मार्च के अंदर अभी बजट पेश होगा, फरवरी मार्च के अंदर कोशिश कर रही है कि राजस्थान सरकार इस बजट को थोड़ा जल्दी पेश किया जाए, तो फरवरी मार्च के अंदर जो हमें इसकी हमें पूरी कंप्लीट मिल जाएगा कि कि आपकी जो ये बजट पेश होगा उसमें कि भर्ती 2023 के अंदर पास करेंगे, ठीक है। जैसे हमें आ, करेंगे, करना पड़ेगा भाई सरकार को ये भर्ती कंप्लीट करवानी है, सीट नंबर ऑफ सीट्स बहुत ज्यादा खाली है। उसके अलावा न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन हमें कब देखने को मिलेगा? जब ये नोटिफिकेशन जो अधीनस्थ बोर्ड की साइट पर वो अप्रैल के अंदर, जुलाई में आचार संहिता लग जाएगी, ठीक है। और आचार संहिता के कारण वैसे तो एग्जाम पर कोई, देखो मैंने स्पष्ट रूप से लिखा है कि आचार संहिता के कारण एग्जाम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, अधीनस्थ बोर्ड चाहे तो एग्जाम करवा सकता है, बट वो डिपेंड ऑन गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड रहते हैं, ठीक है बच्चों। अब उसके बाद मैं आगे चलूँ, फिर सर एग्जाम कब तक होने के चांसेस हैं? एग्जाम प्यारे बच्चों अक्टूबर नवंबर 2023 में होने के चांसेस हैं। नंबर ऑफ पोस्ट कितनी खाली है? 2100 खाली है। कितनी पोस्ट खाली है? 2100 खाली है। साइंस की भी खाली है, होम साइंस की भी, ज्योग्राफी की। मैक्सिमम सीट खाली किसकी है? साइंस की, फिर उसके बाद ज्योग्राफी की, ठीक है। और सबसे कम पोस्ट खाली किसकी है? होम साइंस की। पिछली बार भी आप लोगों ने बहुत देरी कर दी थी और देरी करने के बाद जब पोस्ट निकली तो स्टूडेंट्स जो पहले से प्रिपरेशन कर रहे थे वो सिलेक्शन करवा के आज फाइनल लिस्ट के अंदर आने को तैयार हैं, ठीक है। क्योंकि फाइनल लिस्ट, इसका जो फाइनल, अ, रिजल्ट है अभी अपन को, अ, जनवरी के लास्ट में देखने को मिलेगा, क्योंकि 6 जनवरी तक डीवी होंगे दोबारा उन बच्चों के जो अब्सेंट थे, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो अब्सेंट थे, जो नवंबर में नहीं करवा पाए थे, इसके बाद सबकी मेरिट लिस्ट बना के फाइनल रिजल्ट निकाल दिया जाएगा। सरकार ने भर्ती कंप्लीटली कर ली और ज्वाइनिंग दे देंगे फरवरी में। 2022 वाली भर्ती कंप्लीट, एक साल भी पूरा नहीं लिया इन्होंने, पूरी भर्ती कंप्लीट कर दी। जून अप्रैल में नोटिफिकेशन निकाला था और फरवरी में कंप्लीट। इसी तरीके से आपको तैयारी करने का एक साल भी नहीं मिलेगा बच्चों। और एग्जाम जो सिलेबस है काफी ब्रॉड और वाइड है, काफी बड़ा है, ठीक है। तो अभी काफी लोग भी आपको भ्रमित करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई जिस दिन, अ, घोषणा करेंगे, किस दिन भर्ती आएगी, उस दिन हम बिल्कुल फ्री कोर्स करवा देंगे आपको, यूट्यूब के ऊपर बड़े-बड़े टीचर्स उतारेंगे और ऐसे वैसे, जिन्होंने करवाना कुछ नहीं है, बस आपको फालतू में आपकी प्रिपरेशन को रोक रहे हैं बच्चों। और आपकी प्रिपरेशन मैं ये कह रहा हूं कि जो बच्चा अभी से तैयारी, देखो पिछली बार भी, पिछले साल भी मैं आके बोलता था, आप प्लेलिस्ट उठा के देख लेना, सबसे पहले मैं बोलता था, और बच्चों ने, उन बच्चों ने जिन, जिसने ट्रस्ट करके प्रिपरेशन करी आज वो सेलेक्ट हो गई। हमें क्या है, हमारे पेरेंट्स के सपने सच करने, फ्री के जुमलेबाजी में मत फंसना आप, अगर फंसोगे तो फिर आपका फ्यूचर खराब होगा, ठीक है। आप समझो मेरे प्यारे बच्चों, बोलने में और करने में बहुत अंतर होता है। यहाँ बोलने से पहले ही आपकी क्लासेस शुरू कर दी गई है, क्योंकि आपको पता है कि हाईएस्ट पेड फैकल्टी मैं इसके अंदर लेके आ रहा हूँ आप लोगों के लिए, ऑलरेडी है। इसके अलावा अलग-अलग टीचर्स की और क्लासेस आपको लाइव देखने को मिलेगी, ठीक है। अब मैं उसके अलावा मैं बात करना चाहूँ नेक्स्ट की क्या योग्यता मांगी जाएगी। देखो योग्यता ट्वेल्थ पास ही रहने वाली है, पीसीबी वगैरह इन सब, इसके अलावा जो ट्वेल्थ पास में physics, chemistry, biology, math, agriculture वाले सारे बच्चे फिलअप कर सकते हैं। होम साइंस में ट्वेल्थ पास होनी चाहिए और यहाँ पर ज्योग्राफी में भी ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, ठीक है बच्चों। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। आपको ट्रस्ट है तो जुड़ो भाई, नहीं कोई प्रेशर नहीं है। एज जो मिनिमम है 1 जनवरी 2023 को 18 वर्ष होनी चाहिए और 2023 के फॉर्म जो 1 जनवरी 2024 में 18, ये 2022 की थी, ये 2023 की है। और किसी भी बच्चे को अगर व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ और प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, ठीक है। होम साइंस वालों के लिए ज्योग्राफी और होम साइंस दोनों के लिए मैं अगर मैं एक सुविधा बताऊं कि कौन सा बैच रन आपके लिए बच्चों, ये प्रथम 100 विद्यार्थियों के लिए ऑफर रखा है एट डबल नाइन का बैच, आठ सौ निन्यानवे रुपए का।
ठीक है। इसके अंदर आपको सारी लाइव क्लास मिलेंगी, वीडियोज मिलेंगे, hand written notes, test series, दो साल की validity मिलेगी आपको बच्चों। बैच का नाम क्या है? शौर्य बैच। ऐप का नाम ध्यान से देख के डाउनलोड करना, Gs planet classes jaipur app, ठीक है। ब्लू कलर का लोगो मिलेगा, फिर भी किसी बच्चे को लिंक नहीं मिलता हो तो मैसेज कर देना। बच्चों ने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी है, ठीक है, आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो, काफी देर हो जाएगी वरना बाद में। अब देखो तैयारी और किस तरीके से बेटर तरीके से हम करेंगे। देखो बच्चों, हमें क्या करना है, अभी दो तरह के बच्चे हैं मेरे पास, दो तरह के बच्चे हैं। एक तो जो बिल्कुल फ्रेश है, जिसने कभी मतलब lab assistant का एग्जाम नहीं दिया, मतलब ट्वेल्थ में है, अपेयरिंग वाले हैं। और एक वो बच्चे हैं जिन्होंने lab assistant में एग्जाम दिया, बट जब अगस्त में रिजल्ट आया तो उस अगस्त के रिजल्ट में एक या दो नंबर से रह गए बच्चों। कितने नंबर से? एक या दो नंबर से रह गए, कोई दो से, कोई पांच से, कोई दस से। तो ये मतलब लगभग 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 मतलब बॉर्डर के ऊपर जाके रह गए। तो हम हम दोनों तरह के स्टूडेंट्स, जो बच्चे बिल्कुल फ्रेश हैं वो क्या करो, देखो लाइव क्लास चार घंटे जैसे बैच में आपको ऐप में चार घंटे बैच में लाइव क्लास चलेगी, उनको लो, ठीक है। एक जनवरी से प्रॉपर रूप से आपको और ज्यादा क्लासेस और आपको देखने को मिलेंगी। अब यहाँ साइंस वाले बच्चे हैं, साइंस वाले बच्चों के लिए paper first and paper second दो होते हैं। पेपर फर्स्ट में पीसीबी है, physics chemistry biology, all over Rajasthan की सबसे बेस्ट फैकल्टी की क्लासेज आपको अवेलेबल है, ठीक है, ऑलरेडी रिकॉर्डेड है, उसके अलावा लाइव आपको मिलेगी इस बैच में। दोनों तरह की सुविधाएं हैं, किसी को जल्दबाजी होती है पूरा कवर करने की तो पूरा कवर कर सकते हो। और इनके नोट्स भी अब अपडेट कर दिए गए हैं, हर एक चैप्टर के नोट्स पहले ही आपको मिल रहे हैं, सारी क्लासेज आपको मिल रही है, उनको कवर करो जो बच्चे फ्रेश है। अब मैं समझना, मैं रणनीति दोनों तरह की बता रहा हूँ। आप क्या करो, आपको कोर्स में पढ़ना है तो वो कोर्स में पढ़ सकते हो और नोट्स वगैरह पढ़ने हैं तो नोट्स में पढ़ सकते हो, आपकी इच्छा है। तो आप क्या करोगे बच्चों, जो बच्चे Physics से हैं, Chemistry से, Biology से, आप अपना सबसे पहला चैप्टर उठाओ, सिलेबस उठाओ और ऐप के अंदर वीडियो उठा के कवर अप करना शुरू करो बेसिक से, ठीक है। इसी तरीके से Indian GK, Rajasthan GK, Indian GK के लिए अपने पास एक्सपीरियंस होल्डर फैकल्टीज अवेलेबल है। यहाँ पर सुरेंद्र महिला सर, जिनको अदर कोचिंग तो छोड़ो, इनको खुद को दस साल का एक्सपीरियंस है, एडवोकेट खुद रह चुके हैं और अभी एडवोकेट का भी काम करते हैं, आप लोगों के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। और योगेंद्र सर और ये संदीप सर, सारी जयपुर की जानी मानी फैकल्टी है जिनकी क्लासेज है। योगेंद्र सर की पॉलिटी पढ़ाने का तरीका इतना बेस्ट है कि आपको जीके में कहीं दिक्कत नहीं होगी। सुरेंद्र सर आपको Rajasthan history and art culture बहुत बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करवा देंगे। तो ज्योग्राफी वगैरह सारी चीजें इतनी अच्छे तरीके से हैं, बस कमी कहाँ है हमारे पढ़ने में। अगर हम अभी भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट नहीं करेंगे तो हम उन विद्यार्थियों से बहुत पीछे हो चुके होंगे जब हम मार्च अप्रैल में प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। जब नोटिफिकेशन आता है ना तो प्रेशर आता है, और मैं सच बता रहा हूँ, जब नोटिफिकेशन आता है, जब वो विद्यार्थी तैयारी करता है उसका कभी सिलेक्शन नहीं होता। कभी सुना है कि आरएस की वैकेंसी आने के बाद आरएस की तैयारी करते हैं? नहीं, आरएस की वैकेंसी के लिए स्टूडेंट्स पहले से प्रिपरेशन अपनी प्लानिंग कर लेते हैं कि मुझे ये ये पढ़ना है।
ये कमी रही थी। जिन विद्यार्थियों ने पहले हमसे कोर्स लिया और फिर भी उनको validity चाहिए और validity बढ़वानी हो तो आप 50% पेमेंट करवा देना, आपकी validity बढ़ा देंगे। अब समझना मेरे प्यारे बच्चों, क्या समझाना चाह रहा हूँ मैं, ये कहना चाह रहा हूँ कि अब आपके नंबर कम आए, जैसे आपके नंबर 10 नंबर कम है पिछली बार, अब की बार हमें लेना है, तो हमें अपनी कमजोरी पकड़नी, हमें पीवाईक्यू सोल्व करना है और देखना है कि हमारे जो क्वेश्चंस गलत थे वो किस फील्ड से हुए, उन चीज़ों के क्लासेस को कवर करो। आपको लाइव पढ़ने की जरूरत नहीं है, मुझे पता, आपको रिकॉर्डेड भी पढ़ोगे तो चल जाएगा, बाकी है लाइव भी आपके सामने है, बट लाइव भी पढ़ सकते हो। बट आप अगर उनको कवर करोगे, आपने जो नोट्स बनाए थे जब हमने आपको पढ़ाया था, उनको कवर अप करोगे तो आपको बेनिफिट। तो एक सटीक रणनीति अभी से बनानी है। पहले आप क्या करोगे मेरे प्यारे बच्चों, पहले मेरे सारे स्टूडेंट समझने की कोशिश करना, पहले आप थ्योरी कवर करो अच्छे से। मैं ये नहीं कहता कि यहाँ से जहाँ से आपको बेस्ट मिले वहाँ से कवर करो, उसके बाद आ जाओ एमसीक्यू। नहीं मिल रहे हो एमसीक्यू तो आप मुझे मैसेजेस करो, मैं आपको एमसीक्यू प्रोवाइड करवाऊंगा। चैप्टर वाइज एमसीक्यू लगाना, जैसे सेल हो गया सेल के लगा लो, ब्लड हो गया ब्लड के लगा लो, Physics में डायनेमिक्स हो गया तो उसके लगा लो, मैकेनिक्स वाले लगा लो, इस तरीके से Chemistry के लगा लो, आपके ऑर्गेनिक Chemistry के एमसीक्यू, तो टॉपिक वाइज, ठीक है, हिस्ट्री में क्रांति वगैरह सारी चीज़ें, ये सब आप टॉपिक वाइज लगाओगे तो आपकी प्रिपरेशन बहुत बेहतर ढंग से हो पाएगी। और ये एक मौका है आपका सुनहरा भविष्य बनाने का, अन्यथा आगे आपकी लाइफ आपके ऊपर डिपेंड, अगर आप अभी मेहनत नहीं करोगे तो फिर कभी मेहनत नहीं होने वाली। तो इस बेटर तरीके से प्रिपरेशन करनी है और अपने सभी दोस्तों को इस वीडियो को इन्फॉर्म करना है ताकि अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। फिर भी मेरे प्यारे बच्चों कोई डाउट रहता है तो आप मुझे इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो, ये रहे 9929786377। तो मैं इस वीडियो को यहीं खत्म करना चाहता हूँ। शेयर जरूर करना, फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और अपना व्हाट्सएप स्टेटस जरूर लगाना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो कर लो, यहीं आपको क्लासेस सारी अवेलेबल होंगी। जय हिंद साथियों।